Hi friends, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आजकल अखबारों में माहौल पूरी तरह से बदल चुका है। पहले ज़्यादातर स्पोर्ट्स पेज पर क्रिकेट की खबरें होती थी क्योंकि दूसरे स्पोर्ट्स में उतनी ज़्यादा अचीवमेंट होती नहीं थी। अभी कुछ दिनों पहले आ, मैंने न्यूज़पेपर में देखा कि वहाँ, ठीक है, क्रिकेट की भी न्यूज़ है क्योंकि India versus South Africa twenty twenty series चल रही है। साथ ही साथ इंडियन वुमेन्स हॉकी ने मलेशिया को I think पाँच जीरो या चार जीरो से हराया था, वो भी एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ की हुई थी। एक छोटे से कोने में चेस की भी न्यूज़ थी जहां अरविंद चिदम्बरम एक tournament, Chennai grand master tournament को समथिंग लाइक that, उन्होंने वहां उसको जीता है। फ्रेंड्स, इस गे-, इसकी गेम के ऊपर मुझसे कई लोगों ने वीडियो बनाने के लिए कहा। काजल राजपूत जी है, अभी without music, Arjun Erigaisi versus Aravindh Chithambaram at Chennai, और Chennai Grand Masters tournament है जो अभी फिलहाल नवंबर में ख़त्म हुआ है, जिसे अरविंद चिदम्बरम जीत चुके हैं। दोबारा कह रहा हूँ, डी फोर के साथ यहाँ अरविंद चिदम्बरम ने शुरू किया। Arjun Erigaisi के अप्लाई यहाँ नाइट एफ सिक्स का आया, बिशप आया जी फाइव स्क्वायर पर, D five, E three, G six, knight D two, bishop G seven, knight at G goes to F three, और इसके बाद यहाँ ब्लैक का कैसल आया, bishop E two, C five, then हुआ सी थ्री, कुछ कुछ स्लाव डिफेंस जैसा, टोरे अटैक कह सकते हैं। बी सिक्स कैसल यहाँ वाइट ने किया, बिशप आया बी सेवन स्क्वायर पर, then हुआ B four, knight at B goes to D seven, then हुआ B takes C five. B takes C five होने के बाद देखिए क्या अनडिफेंडेड है, बिशप अनडिफेंडेड है, क्वीन से अटैक बना उस पर, इसका डिफेंस रुक से किया जाए, अच्छी ऑप्शन है रुक, लेकिन क्वीन से किया गया सी एट स्क्वायर पर, then हुआ A four, H six, rook at A goes to B one, और दोबारा उसी बिशप पर अटैक है। यहाँ अभी अरविंद ने अपने बिशप को नहीं बचाया है, ठीक है, बिशप फॉर बिशप, लेकिन इसमें एडवांस पोजीशन मिलती है अगर मेटल एक्शन होता है, क्योंकि वाइट का रुक डायरेक्टली यहाँ सेवन्थ रैंक में पहुंच जाता है। बिशप सी सिक्स, ठीक है, ब्लैक ने अपने बिशप को बचाया तो वाइट ने अपने बिशप को, यहाँ पे अरविंद ने अपने बिशप को लिया एफ फोर स्क्वायर पर, then हुआ जी फाइव, दोबारा बिशप पर अटैक, बिशप गया ई फाइव स्क्वायर पर, और कोशिश है कि करो आप थोड़ा बहुत मेटल एक्शन, क्या दिक्कत होगी, कोई दिक्कत नहीं है, सही है। सी फोर हुआ, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन गई ए थ्री स्क्वायर पर, और यहाँ ठीक है पॉन पर अटैक है, डिफेंस आराम से हो गया रुक से, then हुआ एच थ्री, तो बिशप आया एफ एट स्क्वायर पर आ गया। ऐसा कुछ नहीं कि डिस्कवर अटैक हो बहुत डेडली होने वाला है, लेकिन फिर भी क्वीन ए टू, पहले क्वीन हटा ली गई है और सेकंड रैंक में अपनी क्वीन को प्लेस किया है यहाँ अरविंद ने। जी फोर हुआ, ठीक है, अपना किंग कैसल स्ट्रक्चर भी खराब किया तो ओपोनेंट का भी खराब किया। H takes G four, knight takes G four, लेकिन ऐसा करने के बाद देखिए जी फाइल यहाँ ब्लैक की कॉम्प्रोमाइज हुई है, एच फाइल वाइट की कॉम्प्रोमाइज है, दैट्स ओके।
बिशप आया जी थ्री स्क्वायर पर, देन हुआ bishop G seven, rook at F goes to E one, knight F eight, knight H two, finally knight exchange asking है जिसे एक्सेप्ट किया है अर्जुन ने। Knight x H two, bishop takes H two. Game बहुत अच्छी मुझे लगी। खैर ई फाइव, फाइनली ये ई पॉन यहाँ अर्जुन ने आगे पुश किया है और वीकनेसेस क्रिएट करने की कोशिश की है। D takes E five accept किया इस पॉन एक्सचेंज को। Bishop takes E five, bishop takes E five, rook takes E five, ऐसा करने के बाद यहाँ कम से कम अर्जुन का रुक किंग के सामने बिल्कुल जब चाहे वो ला सकते हैं, और यही अब अरविंद के सामने समस्या खड़ी होने, मतलब ये मेरी थिंकिंग है, वो ग्रैंड मास्टर लेवल के खिलाड़ी है, हम उस लेवल को तो कभी सोच भी नहीं सकते कि क्या है क्या नहीं है। खैर नाइट एफ थ्री, रुक पर अटैक बना, रुक गया ई सिक्स स्क्वायर पर, rook at B goes to D one, rook यहाँ सेंट्रलाइज किया दोबारा अरविंद ने। वेल बिशप गया बी सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट डी फोर और फिर दोबारा वही रुक पर अटैक, इस बार रुक पहुंच गया जी सिक्स स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स अगर आप यहाँ इस रुक की पोजीशन को देखें, देखिए किंग के सामने तो डेफिनेटली आ चुका है, मौका मिला और प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। नाइट ऐसे स्क्वायर पर रखा है, डी पॉन आगे पुश होगा, बिशप भी एकदम अटैक में शामिल हो सकता है, लेकिन फिलहाल मूव है यहाँ अरविंद का। उन्होंने अपने बिशप को लिया एच फाइव स्क्वायर पर, दोबारा रुक पर अटैक बना, तो रुक आया जी फाइव स्क्वायर पर और यहाँ वापस बिशप पर अटैक बना। वेल क्वीन ई टू से इसका डिफेंस हो गया है। Queen I D seven square पर देन खेला गया एफ फोर, रुक को आप हटाओ, कॉम्प्रोमाइजिंग स्टेट में पहुंचाना है। रुक गया जी सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ queen C two. Friends queen C two, अच्छा नाइट इंप्रूव हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। नाइट आया ई सिक्स स्क्वायर पर, देन नाइट एच फाइव, और अच्छी बात है ये तो। नाइट के एच फाइव स्क्वायर पर आने के बाद रुक पर अटैक बना और जी फाइल में कम से कम फिलहाल यहाँ अर्जुन अपना रुख प्लेस नहीं रख सकते। रुक के जाने के लिए एच सेवन स्क्वायर ही बचा है। देन हुआ ई फोर। फ्रेंड्स ये मूव बहुत इंटरेस्टिंग है, देखिए यहाँ डी फाइव स्क्वायर बिल्कुल पिन है तो ठीक है, पॉन पुश बनता है, लेकिन यहाँ ये जो एफ फाइव पॉन है ये भी तो वाइट कॉम्प्रोमाइज कर रहा है, लेकिन ऐसा करने के बाद बिशप पर अटैक बनेगा। Knight takes F four Arjun ने किया और बिशप पर अटैक बना। यहाँ कोई भी खिलाड़ी होगा अरविंद के अलावा, वो अपने बिशप को पहले जी फोर स्क्वायर पर लेने की बात करेगा और थ्रेट देगा एक, चलिए डिस्कवर्ड चेक जैसा कुछ दो, क्वीन पर अटैक बनाओ, कोई छोटा मोटा एडवांटेज पोजिशनल आइदर गेम जो भी एडवांटेज मिल सकता है वो करे। क्वीन हटेगी, उसके बाद ई टेक्स डी फाइव एक क्लियर कट पासर यहाँ निकालने की कोशिश की जा सकती है, और जो सोचता है कि यहाँ मेटेरियल एक्सचेंज किया जा सकता है, मुझे नहीं लगता कि किया जा सकता है, क्योंकि फाइनली एट द लास्ट यहाँ नाइट क्या चेक देगा ये भी देख सकते हैं। खैर गेम पर चलते हैं वापस। यहाँ पहले खेला गया ई टेक्स डी फाइव और मेरे हिसाब से अर्जुन को यहाँ इस बिशप को ले लेना चाहिए था। अर्जुन ने भी कुछ सोचा होगा, मेरे समझ में नहीं आ रहा। Knight takes H five was there. अगर यहाँ से इस गेम को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं तो रुक ई सेवन यही एकमात्र ऑप्शन ऐसी लगती है जो अटैकिंग गेम में आ सकती है। बिशप और क्वीन दोनों पर अटैक बनेगा, क्वीन हटानी पड़ेगी सी एट स्क्वायर पर, और उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उसके बाद देखिए क्वीन एफ टू जैसा मूव और गेम में यहाँ चेक या चेक मेटिंग, चेक ही आएगी, चेक से ज़्यादा कुछ होना नहीं है। यहाँ नाइट हटा लिया गया तो क्वीन से चेक दे दो, किंग एफ एट स्क्वायर पर जाएगा। मुझे मतलब गेम मानता हूँ कि यहाँ अर्जुन मटेरियल ले चुके होंगे, लेकिन एडवांटेज मतलब इक्वल मानूंगा मैं इस गेम को, पोजिशनल एडवांटेज यहाँ वाइट के पास होगा। खैर यहाँ अभी अर्जुन ने भी जल्दबाजी नहीं दिखाई, उन्होंने पहले अपने एफ वन को आगे पुश किया। शायद अर्जुन के दिमाग में भी रहा होगा कि अरविंद ज़रूर अपने रुक को सेवन्थ रैंक में लाएंगे और वहाँ से जो मुझे समझ में नहीं आ रही है उस तरह की कोई टैक्टिक्स लगाने की कोशिश की जा सकती है, क्योंकि आपको रुक्स की बैटरी चेक देने की पॉसिबिलिटीज़, अरे यार मैं देखिए ना, हाँ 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 बिशप, अच्छा बिशप तो ले लिया जाएगा ना। खैर चलते हैं गेम पर। जब एफ वन आगे पुश हुआ तो बिशप आया जी फोर स्क्वायर पर और फिर फिर वही डिस्कवर्ड चेक जैसा कुछ देने की तैयारी है, डिस्कवर्ड अटैक जैसा कुछ लगाने की तैयारी है यहाँ पर। खैर क्वीन गई पहले डी एट स्क्वायर पर, that is safe. Then rook आया डी फोर स्क्वायर पर, नाइट पर अटैक। नाइट को जाना ही डी थ्री स्क्वायर पर है, लेकिन पॉन थोड़ा वीक है। फिलहाल अर्जुन बना रही है रुक पर अटैक, तो रुक हटाना होगा, रुक गया एफ वन स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स चलिए यहाँ तक बहुत अच्छी गेम चल रही है। नाइट ई फाइव की ऑप्शन को चुना गया और यहाँ बिशप पर अटैक। अब बिशप को हटाना पड़ेगा, दो तरीके हैं, या तो अब इस बिशप पर आप नहीं, या रुक का तो डिफेंस ऑलरेडी है ना, यही तो चाहिए, ये सीधे सीधे चेक आएगी, ये तो बढ़िया चीज़ हो गई। आ, लेकिन फिर भी बिशप एस थ्री अरविंद ने चुना, ठीक है, ये भी खामा खामा एक पीस क्यों अपना कॉम्प्रोमाइज़ कराओ। वेल किंग गया एच एट स्क्वायर पर, ये भी सही है। डी सिक्स हुआ और ये पासर बड़ा डेडली है, पासर ज़रूर डेडली है। नाइट बड़े अनाइंग स्क्वायर बैठा है फॉर अर्जुन, ठीक है, बिशप आता है यहाँ अटैक में, लेकिन आप चेक दोगे उससे ज़्यादा क्या होगा, रुक से आप पहले मिनट कर दोगे, सामने कुछ ना कुछ लाना होगा आपको अटैक बनाने के लिए। खैर क्वीन जी एट यहाँ अर्जुन ने किया तो सही, rook at D goes to F four पहले किया गया, अब रुक एट, अच्छा रुक्स की बैटरी तैयार हो गई है। फ्रेंड्स क्या ये एफ सिक्स पॉन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि गेम इस एफ सिक्स पॉन के इर्द गिर्द हो जाएगी थोड़ी देर बाद। Queen I G five square पर फॉर अर्जुन, देन हुआ नाइट ई सेवन। फ्रेंड्स यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो नाइट का डिफेंस है, अदरवाइज एक अच्छी खासी मुझे चेक की थ्रेट नज़र आ रही है, बस किसी तरह से इस नाइट को हटवाना है। लेकिन अर्जुन क्यों हटाने लगे इस नाइट को। लेकिन अब अर्जुन को क्या करना चाहिए था, ये मेरी सलाह नहीं है, ये चेस इंजन रिकमेंडेशन है, मेरी नहीं। रुक एफ सेवन ये बेस्ट मूव था। देखिए किसी भी पॉन को इतना अनइम्पॉर्टेंट नहीं मान सकते, स्पेशली जब ओपोनेंट का नाइट आपके घर में आके बैठ गया। यहाँ अर्जुन ने रुक को जी सेवन स्क्वायर पर जाना सही चुना। देखिए तीन अटैक हैं यहाँ पर ब्लैक के, लेकिन वहीं अगर बात की जाए तो तीन डिफेंसेस हैं यहाँ पर वाइट के, किंग इंक्लूडिंग किंग, किंग का भी डिफेंस माना जाएगा। लेकिन अगर कहीं डिफेंस नहीं है तो वो है ये F six pawn, rook takes F six, और ये मूव थोड़ी गड़बड़ वाला है फ्रेंड्स। यहाँ इस पॉइंट पर चलिए पॉन गया, कोई बात नहीं, लेकिन आप यहाँ कुछ और मूव चल सकते थे, अपने क्वीन को साइड कर सकते थे और रुक को सामने लगाने की बात कर सकते थे। क्वीन एफ टू हो जाता है, queen takes F two, rook takes F two, और फर्दर ये गेम आगे बढ़ती। नो डाउट वाइट यहाँ बहुत फायदे में होता, क्योंकि ये जो ई फाइल का पास है ना, ये गेम में परेशानियाँ खड़ी करता। लेकिन यहाँ अर्जुन ने अपने रुक को, दूसरे रुक को जी एट स्क्वायर पर लिया, और फ्रेंड्स ये मूव पता नहीं क्यों चला गया। नाइट टेक्स जी एट को नहीं करेगा, rook takes G eight, rook F eight. Rook के एफ एट स्क्वायर पर आने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ रुक को पिन कर चुके हैं, फोर्सफुल रुक एक्शन तो करना ही पड़ेगा एटलीस्ट। अब ब्लैक क्या करे, जिस तरह का खतरा उसके घर में आ चुका है उससे अगर बचना है तो उसको यहाँ देखिए उससे भी फर्क पड़ेगा नहीं, नाइट से आप चेक भी दे दो क्या फर्क पड़ता है। रुक टेक्स एफ थ्री हो जाएगा, bishop takes F three, rook takes F three, अपना दो रुक लिया सामने वाले का, मतलब अरविंद का रुक गया और अर्जुन का नाइट और बिशप दोनों यहाँ गंवाना पड़ गया। खैर यहाँ खेला गया नाइट डी थ्री। देखिए अब नाइट डी थ्री का मूव थोड़ा ठीक लगा मुझे, क्यों लगा आप अगर देखें तो मुझे यहाँ ये चेक नज़र आ रही है, नाइट यहाँ ना रुक को आने देगा ना क्वीन को आने देगा, लेकिन ये सब कैलकुलेशन दोनों खिलाड़ी बैठा चुके हैं। यहाँ पहले खेला गया rook takes G eight check, rook eliminate करो, किंग टेक्स जी एट, और उसके बाद देखिए बिशप की चेक है वैसे तो, पर कोई बात नहीं। यहाँ अरविंद ने कहा कि सेवन्थ रैंक में अपने कम से कम पॉन को पहुँचाओ, और अब आप इस पॉन को क्वीनिंग स्क्वायर पर पहुंचने से कैसे रोक पाएंगे, अगले कुछ मूव्स में मेरे यही मूव लगने हैं। तो अर्जुन ने कहा कि ठीक है भाई, आदर मन से उन्होंने एक चेक दी, क्वीन ई थ्री चेक, और इस चेक का रिस्पॉन्स भी क्या मिला, सीधा सीधा क्वीन को एफ टू स्क्वायर पर लगा दिया गया। और यहाँ इस मूव के बाद Arjun Erigaisi को रिजाइन करना पड़ गया। वैसे फ्रेंड्स बहुत मतलब अच्छी गेम थी और खिलाड़ी बहुत, दोनों ही बहुत बढ़िया है। चलिए इस गेम को अगर आप समझ गए तो बहुत अच्छा है, नहीं समझे तो ये जो अगली क्वीन तैयार होने वाली है ये इसका क्या इलाज है। यहाँ अगर नाइट एक्स एफ टू कर भी लिए जाए, डिस्कवर्ड चेक है, इस बात का ध्यान रहे, ये बड़े इशू रहने वाला है। और फिर देखिए यहाँ आप अगर किंग कहाँ कहाँ जा सकता है वो भी देखना पड़ेगा, बिशप भी बड़ा परेशान करने वाला है। अगले मूव में आपको ये मूव भी नजर आए, मतलब नाइट से बिशप को लेने वाली बात भी हो सकती है, लेकिन पहले क्वीन प्रमोट होगी यहाँ अरविंद की, डी एट इक्वल्स क्वीन, और वो भी चेक के साथ। किंग एच सेवन स्क्वायर पर जाएगा, queen C seven check, bishop और लटक जाएगा, किंग जी सिक्स, then पहले तो इस रुक को लो, उसके बाद देखेंगे कुछ। आप दो जितनी चेक देनी है, कोई इशू नहीं है। फिर फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी गेम थी, सही रिकमेंडेशन, उम्मीद आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आपके कमेंट, सजेशंस और इसी तरह की इंटरेस्टिंग सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.